Hello guys
Hello guys welcome to Pakistani real reaction. तो कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है Muddasser.
मैं हूं Mubashir. सो गाइस, आज की वीडियो का टाइटल है भारत की आयरन भारत ने कर डाली Iron Dom और S 400 की छुट्टी। भारत की इस सीक्रेट मिसाइल के सामने सारी मिसाइल्स हो गई हैं फेल। मतलब ऐसी चीज भारत ने बना ली है जिसने S 400 defence system ही होगा और Iron Dom तक की छुट्टी कर दी है।
ओ डिफेंस सिस्टम।
तो ये क्या होने लगा, ये प्रोजेक्ट क्या है, सारा देखते हैं इसके ऊपर। Original video का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो स्टार्ट।
दुश्मन का ना ड्रोन काम करेगा, ना फाइटर जेट, ना रॉकेट और ना मिसाइल।
हाँ
सब कुछ हवा में ही राख कर देगी भारत की अभेद्य स्वदेशी नई शक्ति। Iron Dom से डबल ताकत, अमेरिका के थाड से कई गुना एडवांस्ड।
हाँ हाँ थर्ड
रूस का S 400 भी भरेगा पानी। डीआरडीओ ने कर दिया ट्रायल स्टार्ट।
हम्म ये क्या है यार?
इजरायल और ईरान के बीच तनाव चल रहा है और वहां आपने देखा है कि कैसे उनका Iron Dom सारी मिसाइलें हवा में ही राख कर दे रहा है।
हम्म हम्म हाँ
रूस यूक्रेन युद्ध में भी आपने S 400 missile defence system की ताकत को देखा है। ऐसे डिफेंस सिस्टम अमेरिका, चीन और तुर्की के पास भी है, लेकिन वो कमजोर हैं। और अगर हम भारत की बात करें तो दोस्तों, भारत ने अब ईंट से ईंट बजा डाली है। और इस वीडियो में आपके लिए एक ऐसे डिफेंस सिस्टम की अंदरूनी कहानी बताने वाला हूं जिसकी ताकत और खासियत
ओ
हम्म
आपका दिन बना देगी। तो मेरे साथ इस वीडियो पर बने रहिए और हमारे साइंटिस्टों के लिए कमेंट करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा।
वाह, देखते हैं भाई। हाँ
हम्म
आज भारत अपनी रक्षा तैयारी टू फ्रंट वॉर को ध्यान में रखकर कर रहा है।
यार, भारत नई नई चीजें बना रहा है यार। हाँ हाँ
मक्कार चीन और बेशर्म पाकिस्तान अपनी घिनौनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे।
<laughs>
ऐसे में भारत जल थल नभ तीनों ओर से खुद को सुरक्षित रखने के लिए लगातार सैन्य अपग्रेडेशन में लगा है।
जी।
आसमान से खुद को सुरक्षित करने और दुश्मन की मिसाइल रॉकेट ड्रोन को हवा में ही मार गिराने के लिए भारत विदेशों से डिफेंस सिस्टम लेने के साथ ही स्वदेशी टेक्नोलॉजी को विकसित करने में भी लगा है। आज अगर हम किसी से भी सवाल करें कि दुनिया के सबसे मजबूत और जांचे परखे एयर डिफेंस सिस्टम कौन से हैं, तो जवाब मिलेगा इजरायल का Iron Dom या रूस
हम्म, हाँ
हम्म
का S 400।
उसमें तो सक्षम कर
लेकिन बहुत जल्द इसमें
हम्म
S 400 से भी ज्यादा Iron
तीसरा नाम जुड़ेगा,
Iron Dome.
Dome अच्छा है।
हिंदुस्तान डॉट रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ।
डीआरडीओ।
भारत में वो स्वदेशी ब्रह्मास्त्र बना रहा है जो इजरायल के Iron Dom से भी आक्रामक और रूस के S 400 से भी सटीक होगा।
हाँ हम्म
बड़ी बात तो यह है कि मिसाइलें बनकर तैयार हैं, टेस्ट शुरू हो गया है और ये खबर चीन के चालबाज जनरलों का दिल बैठा रही है।
हाँ
पाकिस्तानी सेना की रूह कांप रही है क्योंकि अब आतंक के कुचक्र का सर्वनाश हो जाएगा। भारत की सीमाएं हर तरह के हवाई हमले से महफूज हो जाएंगी। इस खतरनाक तकनीक वाले मिसाइल डिफेंस सिस्टम का नाम है कुशा। यह एक ऐसा अभेद्य आसमानी रक्षक है जो
उषा।
कुशा?
इजरायल के Iron Dom से कई
ये कौन सा है?
ये मैं पहली दफा सुन रहा हूँ यार।
गुना तेज और रूस के S 400 से
कुशा।
अबे कितने मतलब कुशा ये कितने बना रहा है भाई भाई।
कई गुना शक्तिशाली है। दोस्तों, डीआरडीओ का यह प्रोजेक्ट कुशा पूरी तरह स्वदेशी है और दुनिया के कुछ सबसे मजबूत और आधुनिक एयर डिफेंस सिस्टम से
कुशा एक पश्तो में कभी लफ्ज है।
हम्म।
ज्यादा सटीक है। कुशा कवच मिल जाने के बाद चीन और पाकिस्तान की आसमानी साजिश बेकार हो जाएंगी, क्योंकि भारत के दो तरफ दुश्मन हैं। दोनों के पास घातक मिसाइलों का जखीरा है, ड्रोन है, फाइटर जेट हैं, अटैक हेलीकॉप्टर हैं।
यार वैसे बहुत सारे डिफेंस सिस्टम पे काम कर रहा है भारत यार।
इनसे निपटने के लिए भारतीय सेना के पास एक से बढ़कर एक और कई स्तरों पर काम करने वाले एयर डिफेंस सिस्टम पहले से मौजूद हैं, जिनमें पहला लॉन्ग रेंज इंटरसेप्शन यानी Indian ballistic missile defence programme, दूसरा इंटरमीडिएट इंटरसेप्शन यानी S four hundred air defence system, तीसरा शॉर्ट रेंज इंटरसेप्शन यानी आकाश एयर डिफेंस सिस्टम और उसके जैसे अन्य, चौथा वेरी शॉर्ट रेंज इंटरसेप्शन यानी मैन पैड्स और एंटी एयरक्राफ्ट गन्स।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
दोस्तों, Indian ballistic missile defence programme के
हम्म। Barack भी है।
हम्म।
तहत कई रेंज की बैलिस्टिक मिसाइलों से बचाव के लिए शानदार हवाई डिफेंस बनाया गया है।
हम्म। मतलब यार ये कितने बना रहा है भाई
भारत के पास पृथ्वी
बहुत
डिफेंस सिस्टम यार भारत।
एयर डिफेंस यानी पीएडी जैसा मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, जिसकी मिसाइलें
ज्यादा है यार, बहुत ज्यादा।
हम्म।
बेहद ऊंचाई पर जाकर दुश्मन के हवाई टारगेट को ध्वस्त कर सकती हैं। इसके अलावा भारत के एडवांस्ड एयर डिफेंस यानी एएडी की मिसाइलें कम ऊंचाई वाले टारगेट्स को मार गिराने के लिए बनाई गई हैं। भारत के पास रूस से मिला S four hundred air defence system भी मौजूद है, जिससे एक साथ बहत्तर मिसाइलें दागी जा सकती हैं।
हम्म।
भारत के पास पेचोरा मिसाइल सिस्टम की 30 स्क्वाड्रन्स भी हैं, जो अलग-अलग सीमाओं पर सुरक्षा के लिए तैनात हैं।
पेचोरा?
भारत के सबसे मजबूत रक्षा कवच में आकाश एयर डिफेंस सिस्टम शामिल है, जिसकी एक यूनिट में चार मिसाइलें होती हैं और चारों अलग-अलग टारगेट को ध्वस्त कर सकती हैं। भारत के पास त्रिशूल, मैत्री और बराक एट जैसे शानदार डिफेंस सिस्टम भी मौजूद हैं।
बहुत कुछ है यार, मतलब बहुत मिसाइलें यार।
तो वहीं स्पाइडर एसआर जैसी शॉर्ट और मीडियम रेंज मिसाइलें हैं, जिसकी
बहुत ज्यादा है।
एसआर जैसी
रफ्तार रडार की पकड़ में भी नहीं आती। लेकिन इतने सारे मिसाइल डिफेंस सिस्टम होने
ये भी डिफेंस
हम्म।
बाद भी चीन और पाकिस्तान को जमकर ठोकने के लिए डीआरडीओ ने और भी एडवांस तकनीक वाला सिस्टम बना डाला है, क्योंकि इन
भारत हर जगह पे वो कर रहा है ना। हाँ भाई।
कुशा।
चालबाज दुश्मनों को देखते हुए हमारे पास दुनिया का सबसे मजबूत, सबसे सुरक्षित, सबसे सटीक और सबसे आक्रामक मिसाइल डिफेंस सिस्टम होना बहुत जरूरी था।
हम्म।
और दोस्तों, डीआरडीओ के वैज्ञानिक ऐसा ही मिसाइल डिफेंस सिस्टम तैयार करने में जी जान से जुटे
हाँ वो तो है। हम्म। और अपना हो तो ज्यादा बेटर है, क्यों भाई?
हाँ।
हैं।
अपनी चीज अपनी होती है।
भारत का कुशा प्रोजेक्ट उसी टारगेट को अब पूरा करने वाला है। डीआरडीओ के वैज्ञानिक प्रोजेक्ट कुशा के तहत स्वदेशी सुरक्षा कवच तैयार करने के लिए अलग-अलग स्तर पर टेस्ट कर रहे हैं। प्रोजेक्ट कुशा के तहत बनने वाले सबसे शक्तिशाली और सटीक एयर डिफेंस सिस्टम से दुश्मन के 150 से 350 किलोमीटर रेंज में
वैसे कुशा का मतलब क्या है यार,
हिंदी में
आने वाले
प्लीज बताना।
हाँ, इसका ये क्या मतलब, इसका मतलब बन रहा है स्टैंड फॉर मतलब
फ्लाइंग ऑब्जेक्ट पलक झपकते ही नष्ट हो जाएंगे। ये स्वदेशी रक्षा कवच दुश्मन के fighter jet, drone, cruise missile, stealth jets को भी सेकंड के दसवें हिस्से में मार गिराएगा।
350 kilometre की रेंज होगी इसकी भाई।
सरकार ने तीन साल के अंदर सरहदों पर प्रोजेक्ट कुशा के तहत बनने वाले स्वदेशी एयर डिफेंस सिस्टम को तैनात करने का लक्ष्य रखा है।
वन मतलब पलक झपकते ही।
डीआरडीओ
पलक झपक
हाँ।
के अनुसार ये सिस्टम हाई स्पीड टारगेट्स और लो रडार क्रॉस सिस्टम को भी भेदने में सक्षम है। अब हमें अपनी रक्षा के कवच के लिए न पुतिन के पास, न अमेरिका पास और न ही इसराइल के पास जाने की जरूरत है।
हम्म। हम्म इसी के साथ यार वीडियो खत्म। यार मतलब सीधी सी बात है, और ये चीज हमेशा से हम भी देखो शुरू से कहते हैं, भारत को डिफेंस सिस्टम तक देखो, एक तुम दूसरे देश से मिसाइल लिया, अच्छा दूसरे देश से तुमने बेशक मतलब आपने ले लिया भाई, एयरक्राफ्ट ले लिया, कुछ भी ले लिया यार, लेकिन डिफेंस सिस्टम हमेशा अपना होना चाहिए।
बिल्कुल। अपना होना चाहिए वाकई।
क्यों? क्योंकि उसमें आपको हंड्रेड परसेंट भरोसा, आप किसी के भी भरोसे रहकर आप मतलब आ, नहीं आ, बैठ सकते जब तक आपके पास अपना डिफेंस सिस्टम नहीं है भाई।
देखो देखो अगर तुम किसी से कोई चीज लेते हो ना, अब जरूरी नहीं है कि वो आपको वही चीज दे, वो आपको सेकंड कॉपी बनाकर जरूर दे।
हाँ। हम्म हम्म। हाँ। सही बात है।
देखो एयरक्राफ्ट जो अमेरिका अपने लिए यूज करता है ना, अगर वो दूसरी कंट्री को देता है तो आप क्या समझते हो सेम वही देता है?
सेम चीज वो नहीं देते कभी भी, अपनी वो जो चीज है वो नहीं देते, वो उसको थोड़ी सी उसकी पावर कम करके हमेशा देते हैं।
सवाल ही पैदा नहीं होता, कभी भी नहीं होता है ऐसा। हाँ, कम होता है, कुछ ना कुछ होता है उसमें।
तो भाई ये चीज हमेशा याद रखो, मतलब भारत जो है अपने क्यों डिफेंस सिस्टम बना रहा है, हालांकि और भी दुनिया से ले रहा है, लेकिन अपनों पे ज्यादा फोकस भारत ने क्यों दिया है?
हाँ बिल्कुल।
क्योंकि अपनी चीज पर भारत को सबसे ज्यादा भरोसा होगा और भारत अपनी चीज ऐसी बनाएगा जो किसी ने नहीं बनाई होगी।
भरोसा होगा।
ये मेरी बात याद रखना।
नहीं बनाए, ये बात सच है।
और ये मिसाइल इसको, हाँ हाँ गाइस, ये हिंदी में क्या पश्तो में, पश्तो में कुशा हम बोलते हैं उतरो, मतलब उतरो, उतर जा भाई, नीचे उतर जा, मतलब इस तरह किसी को।
और यार ये कोशा का क्या मतलब है? मैं तो ये पहली दफा सुन रहा हूं, मैं पहली दफा कोई उतरो, नीचे उतर जाओ। हाँ।
तो भाई आप ये हिंदी में इसका क्या मतलब है ये प्लीज लाजमी बताइएगा। अपना बहुत बहुत गाइस ख्याल रखिएगा। तो यार बाय।